हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरे इस यूट्यूब चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम एक इंडिकेटर के बारे में जानकारी लेंगे। इंडिकेटर का नाम है फिबोनाची। किस तरीके से फिबोनाची का यूज करते हैं और कहां-कहां पर उसका इस्तेमाल किया जाता है, इन सभी पॉइंट को मैं इस वीडियो के अंदर कवर करने वाला हूं। वीडियो को ध्यान से पूरा देखिएगा, बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। फिबोनाची रिट्रेसमेंट कहां कहां पे काम करता है सबसे पहले देखते हैं। जब भी मार्केट किसी दिशा में गया हो, सीधा गया, इसके बाद एक करेक्शन हुआ, इसके बाद वापस से एक अप ट्रेंड देखने को मिला, फिर से करेक्शन आया, फिर अप ट्रेंड हुआ, इसके बाद करेक्शन के बाद एक डाउन ट्रेंड मिला, फिर करेक्शन, फिर डाउन ट्रेंड, इसी तरीके से मार्केट चलता है। करेक्ट है। तो फिबोनाची कहाँ पे यूज होता है? अब इस रिट्रेसमेंट को पकड़ने के बाद ये जो रिट्रेसमेंट करेगा, इस रिट्रेसमेंट कहाँ तक करेगा, इसी को जानने के लिए हम फिबोनाची का उपयोग करते हैं। करेक्ट है। फिबोनाची का हम कहाँ पे उपयोग करते हैं कि कितना करेक्शन हो सकता है मार्केट में। एक अप ट्रेंड चल रहा है, अब अप ट्रेंड के बाद एक करेक्शन आया, वह करेक्शन कहाँ तक हो सकता है, इस प्राइस को निकालने के लिए हम फिबोनाची का उपयोग करते हैं। इसके बाद वापस इसमें एक रैली होगा, क्योंकि मार्केट या तो अप ट्रेंड जाएगा या डाउन ट्रेंड, तो अप ट्रेंड होगा तो रिट्रेसमेंट के बाद एक अप ट्रेंड होगा। तो किस पॉइंट से लेकर कहां से यह अप ट्रेंड होने वाला है, इसी को जानने के लिए फिबोनाची का यूज करते हैं। करेक्ट है। अब हम देखते हैं अप ट्रेंड का हो गया। अब हम सेम सिचुएशन डाउन ट्रेंड के लिए भी निकाल सकते हैं। डाउन ट्रेंड कोई चल रहा है मार्केट, और इसके बाद चलते चलते एक लो बना, इसके बाद एक रिट्रेसमेंट आएगा। इस यह रिट्रेसमेंट कहां तक का होगा, इस रिट्रेसमेंट को जानने के लिए ही हम फिबोनाची का उपयोग करते हैं। इसके बाद वापस से यह डाउन ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा। समझ में आया होगा आपको। अब हम चलेंगे फिबोनाची लगा के दिखाता हूं मैं एक अप ट्रेंड स्टॉक के ऊपर। स्टॉक मैंने लिया है ग्रासिम का एग्जाम्पल के लिए। चलिए मैं फिबोनाची लगाता हूं। ये है फिबोनाची रिट्रेसमेंट। आप खोज सकते हैं अपने टर्मिनल में, प्रॉब्लम आएगा तो मेरे से कनेक्ट कर सकते हैं, मैं आपको प्रॉपर गाइड करूंगा फिबोनाची रिट्रेसमेंट के बारे में। मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया गया है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप मुझे कंटेक्ट कर सकते हैं। करेक्ट, आगे हम बढ़ेंगे। अब हम इस फिबोनाची को कहां पे लगाएंगे, जहां से चलना शुरू किया है स्टॉक। तो यहां भी, यहां पे करंट में यहां से चलना शुरू किया है स्टॉक, करेक्ट। यह एक लो है, उस लो प्राइस से हम फिबोनाची लगाएंगे और एक स्विंग हाई तक, यहां तक हम लगाएंगे, यहां से लेकर यहां तक हम लगाएंगे और हम पकड़ने का प्रयास करेंगे कि यह रिट्रेसमेंट आता तो कहां तक आता। जो आके ये देखिए यहां रिट्रेसमेंट किया है, रिट्रेसमेंट के बाद एक अप ट्रेंड वापस से कंटिन्यू हुआ है। तो इसी अप ट्रेंड को पकड़ने के लिए हम कहां तक यह रिट्रेसमेंट करेगा उस चीज को जानने के लिए फिबोनाची का उपयोग करते हैं। तो हम लगाते हैं फिबोनाची को, इस पॉइंट पे हम लगाएंगे फिबोनाची को। इस पॉइंट पे हम लगाएंगे, ये देखिए इस तरीके से हम लगाएंगे और हम लगाएंगे कहां तक, इस हाई प्राइस तक, ओनली इस हाई प्राइस तक, करेक्ट। अब हम देखिए फिबोनाची के ले-, लेवल्स हैं, प्रॉपर यूज करने वाले जो लेवल्स हैं उनको यहाँ दिया गया है नॉर्मली। तो यहाँ से कोई स्टॉक ओपन हुआ, एक ट्रेंड मिला, ट्रेंड के बाद यहाँ पे फिबोनाची रिट्रेसमेंट आता है यहाँ से, और रिट्रेसमेंट यहाँ तक आता है। रीजन है देखिए यहाँ पे दिया गया है जीरो दशमलव फाइव, इसका मतलब है कि यह पचास परसेंट का रिट्रेसमेंट हुआ। इसके बाद यह अप ट्रेंड चला। तो कोई भी स्टॉक में ज्यादा अच्छा सा रिट्रेसमेंट कहां तक को मानेंगे, पचास परसेंट को, और अगर उससे अधिक नीचे आता है तो इकसठ परसेंट तक को, यहां तक के को ही हम रिट्रेसमेंट कहेंगे। इकसठ परसेंट के नीचे अगर आ जाता है कोई स्टॉक तो वह ट्रेंड चेंज हो गया। इसके बाद ट्रेंड चेंज कब हो जाएगा स्टॉक का, जब हमको रिट्रेसमेंट दिखेगा कि इकसठ परसेंट से डाउन आ चुका है स्टॉक का रिट्रेसमेंट, तब इसका मतलब किया इसका ट्रेंड ही चेंज हो गया, अब यह नीचे आएगा, ऊपर नहीं जाएगा, करेक्ट है। तो इस स्टॉक के ऊपर देखिए यहां से इसने अप ट्रेंड लगाया, इसके बाद यहां से फिबोनाची रिट्रेसमेंट हमने लगाया तो पचास परसेंट का रिट्रेसमेंट इस पॉइंट पे लिया, इसके बाद यह वापस कंटिन्यू किया अपने ट्रेंड को जो जा रहा था अपर साइड, करेक्ट। यहाँ पे यहां तक, इसके बाद वापस से अपना ट्रेंड को कंटिन्यू करता है यह स्टॉक। उससे पहले रिट्रेसमेंट आप देख पाएंगे, देखने को मिलेगा ट्वेंटी जीरो दशमलव ट्वेंटी थ्री या जीरो दशमलव टू थ्री सिक्स इतना का रिट्रेसमेंट होता है। ऊपर जाने के बाद इतना का रिट्रेसमेंट लेके ऐसे जा सकता था।
करेक्ट, अप ट्रेंड हुआ, इसके बाद यहाँ तक का रिट्रेसमेंट, इसके बाद अप ट्रेंड, ऐसे हो सकता है। फर्स्ट पॉइंट। सेकंड पॉइंट होगा वापस अप ट्रेंड है, अप ट्रेंड के बाद आएगा रिट्रेसमेंट कहाँ तक, अड़तीस परसेंट, इसको अड़तीस परसेंट बोल सकते हैं। इस प्राइस तक का रिट्रेसमेंट हो सकता था, अड़तीस परसेंट इसको बोलेंगे। इसके नीचे आता है फिफ्टी का जीरो दशमलव फाइव लिखा है और यहाँ जीरो दशमलव थ्री एट है, इसका मतलब कि जीरो दशमलव three eight three thirty eight percent है, इसका मतलब फिफ्टी परसेंट का रिट्रेसमेंट प्राइस का। और उसके नीचे है सिक्सटी वन परसेंट का प्राइस का रिट्रेसमेंट, मतलब कोई स्टॉक सौ रुपये में चालू हुआ और मतलब कोई स्टॉक पचास रुपये में चालू हुआ और वह हाई लगाया एक ट्रेंड का सौ रुपये का। अब हम फिबोनाची लगाएंगे तो यह रिट्रेसमेंट फर्स्ट रिट्रेसमेंट होगा इसका ट्वेंटी थ्री परसेंट का, यहाँ पे मतलब सेवेंटी या एट्टी रुपये के आसपास का यह रिट्रेसमेंट करेगा। इसके बाद अगर यहाँ पे होल्ड नहीं हो पाता है तो डाउन आएगा और गिरेगा थर्टी एट परसेंट का, मतलब सिक्सटी टू या सिक्सटी यहाँ पे होगा। इसके बाद अगर यहाँ भी रिट्रेस नहीं हो पाता है तो फिफ्टी परसेंट आएगा, मतलब पचास रुपए के भाव तक आएगा ये इसका प्राइस। यहाँ पे एक रुपए से कंटिन्यू करता है तब होगा सौ परसेंट तक एक ट्रेंड बना। इसके बाद अड़तीस परसेंट का रिट्रेस मतलब अठहत्तर या सतहत्तर रुपए तक आएगा। इसके बाद यहाँ पे अड़तीस परसेंट का रिट्रेसमेंट मतलब बासठ या चालीस रुपए तक आएगा। इसके बाद अगर पचास रुपए तक आएगा, अगर नहीं, नहीं रुकता है इस पॉइंट पे तो आएगा इकसठ परसेंट तक। यहाँ मतलब इकतालीस या उनतालीस रुपए तक का प्राइस रहेगा ये, चालीस से उनतालीस का, करेक्ट। यहाँ से फिर यह अप ट्रेंड हो सकता है। अगर यह इसके नीचे क्लोज आता है, नीचे आ जाता है तो इसका मतलब कि ट्रेंड डाउन हो चुका, करेक्ट। समझ में आ गया होगा। इसको दोबारा हम समझ लेते हैं। क्या बोला मैंने कि एक रुपए से कोई स्टॉक स्टार्ट होता है और पहुंचता है सौ रुपए तक, करेक्ट। अब यहाँ फिबोनाची लगाएंगे कि कहाँ तक रिट्रेसमेंट आ सकता है अब सौ रुपए जाने के बाद, तो कहाँ तक आएगा, पहला रिट्रेसमेंट होगा वो होगा तेईस परसेंट का, मतलब इसका प्राइस होगा सेवेंटी सेवन रुपीज तक आ सकता है। इसके नीचे अगर नहीं रुकता है तो नीचे आएगा तो आएगा थर्टी एट, मतलब सिक्सटी टू रुपीज तक आ सकता है इसका रेट। यहाँ भी नहीं होल्ड करता है अपने आप को तो फिर आ जाएगा फिफ्टी पर रुपीज, ये होता है फिफ्टी परसेंट। अगर यहाँ भी नहीं रुकता है तो आएगा थर्टी नाइन रुपीज या थर्टी एट, ये प्राइस। यहाँ से इसको अप जाना ही है, कुछ भी हो, फिबोनाची रिट्रेसमेंट के अनुसार, करेक्ट। अगर यहाँ से नीचे आ जाता है इसका मतलब ट्रेंड चेंज हो गया। तो ये था फिबोनाची के ऊपर बेसिक सा जानकारी। अगर आप कंप्लीट जानकारी चाहते हैं तो व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, वहाँ व्हाट्सएप करके हमसे कंप्लीट जानकारी इससे समझ ले सकते हैं। जहाँ भी डाउट हो, डाउट को अपना क्लियर कर सकते हैं। तो इस वीडियो में फिबोनाची के ऊपर एक छोटा सा नॉलेज था। वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। क्वेश्चन होगा कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं एंड व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, वहां से भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन करना मत भूलिएगा।